हिस्ट्री में हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या देखा था? हिस्ट्री में हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था क्या, हमने हिस्ट्री में देखो हमने क्या देखा था, एक बार थोड़ा वापस फास्ट फॉरवर्ड एक बार देख लेते हैं। हमने ये देखा था कि क्या हुआ था यहाँ पे अर्ली मीडियल मीडियल जो एज था वहाँ पे सिर्फ हिंदू, मुस्लिम, बुद्धिस्ट और जैनिस्ट राजा यहाँ पे रूल कर रहे थे। पर बाद में क्या हुआ था, मुस्लिम रूरल बाहर से आ गए थे और यानी उन्होंने यहाँ पे राज करना स्टार्ट कर दिया। तो सबसे पहले जो आए थे वो थे अरबी। अरबी कौन आया था? मोहम्मद बिन कासिम आया था। कब? 712 में। उसने जो रे एक दाहिर नाम का राजा था कहाँ पे, सिंध में, उसको हराया था और यहाँ पे अपना सिंध और मुल्तान में इसने अपना एम्पायर मतलब अपना राज चालू कर दिया था। किसने? मोहम्मद बिन कासिम ने। इसने मुल्तान को गुड सिटी ऑफ गोल्ड बोला था और ये जो ईरान का जो ये था गवर्नर था, इसने इसको भेजा था मोहम्मद बिन कासिम। तो ये पहला अरबिक आदमी था जो इंडिया में आके इसने यहाँ पे इंडियन सब कंटिनेंट में कहाँ पे सिंध में इसने अपना राज चालू कर दिया था। उसके बाद दूसरा जो इन्वर्जन हुआ था इंडिया में वो था तुर्किश इन्वर्जन। तुर्किश इन्वर्जन में कौन आया था? सबसे पहले आया था मोहम्मद गजनी आया था, वो अफगानिस्तान से आया था। उसने लगभग सत्रह बार यहाँ पे रेड मारी थी, पैसा लूटा था और चला गया था। उसके बाद दो नंबर पर कौन आया था? मोहम्मद गुरी आया था। सात सौ बारह में कौन आया था? मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद गजनी कब आया था? एक हज़ार एडी में। और एक ग्यारह सौ सेवेंटी सिक्स एडी में कौन आया था? ग्यारह सौ सेवेंटी सिक्स एडी में आया था भाई सब कौन? मोहम्मद गुरी आया था। गुरी आया, गुरी ने क्या कर दिया? गुरी ने लूट मार लूट मार तो की ही की, बट उसने क्या कर दिया, उसने यहाँ के जहाँ जहाँ वो मतलब जो जो राज वो जीतता था वहाँ पे उसने अपने गवर्नर अपॉइंट कर दिए। ऐसे काफ़ी गवर्नर इसने अपॉइंट कर दिए। इसने काफ़ी लड़ाई लड़ी थी यहाँ पे, पृथ्वीराज चौहान को भी हरा दिया था। और जब ये बारह सौ छः में वापस जा रहा था, इसकी मौत हो गई जाते टाइम। किसने इसको टपका दिया? सिया रेबल्स ने, समझ गए। तो इसका जो एक फेवरेट स्लेव था उसका नाम था कुतुब बिन ऐबक। ये इंडिया में था। इसने बोला कि ये सारे के सारे जो गवर्नर है अभी यहाँ पे, ये मेरे अंडर काम करेंगे और मैं यहाँ का सुल्तान हूँ इंडिया का। तो जो टेरिटरी गोरी ने जीती थी वहाँ पे इसने एक एम्पायर बना दिया जिसको बोला था Delhi Sultanate. और फिर वहाँ से क्या कर दिया इन्होंने, Delhi Sultanate स्टार्ट कर दिया। और Delhi Sultanate में क्या स्टार्ट हुआ? स्लेव डायनेस्टी स्टार्ट हुआ। तो सबसे पहले मैं मैं ही भगवान हूँ बोलने वाला कौन था? स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर, वो था कुतुब बिन ऐबक। कुतुब ऐबक जो था वो स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर था और उसके साथ साथ वो Delhi Sultanate का भी फाउंडर था। वो उसने लगभग चार साल तक राज किया था। बारह सौ छः में दिल्ली Delhi Sultanate का फाउंडेशन किया। बारह सौ दस में ये मर गया। बारह सौ दस से लेकर थर्टी सिक्स तक इल्तुतमिश जो था इसका जमाई, उसने राज किया था। थर्टी सिक्स से लेकर चालीस तक रजिया सुल्ताना जो थी इल्तुतमिश की बेटी, उसने राज किया। उसके बाद चालीस से फोर्टी सेवन तक थोड़ा वहाँ पे क्या चल रहा था, कोल्ड वार चल रहा था। फोर्टी सिक्स से लेकर सिक्सटी सिक्स तक नसरुद्दीन शाह ये राजा बन गया। ये इल्तुतमिश का बेटा था, बट ये इल्तुतमिश का बेटा नहीं, एक्चुअली ये रजिया सुल्तान का भाई का बेटा था, मतलब इल्तुतमिश के बेटे का बेटा था ये, समझ गए। तो ये जब राजा बना ये तो बहुत रिलीजियस बंदा था। तो ये एक्चुअली नाम नाम का राजा था। ये जियाउद्दीन बालबन जो था यही उस सारा सारा चीज़ चलाता था, मतलब यही सारे के सारी चीज़ें वहाँ पे हुकूमत चलाता था, वजीर था ये इसका। बाद में जियाउद्दीन बालबन जो था ये एक्चुअली इसका जमाई था। जियाउद्दीन बालबन ने क्या कर दिया, बाद में नसीरुद्दीन शाह को बोला आप, आप आराम करो, आप बूढ़े हो चुके हो, अब मैं देखता हूँ। फिर इसने पूरा <clears throat> बीस साल ये भी इसने वजीर एज ए वजीर ये बीस साल इसने राज किया और डायरेक्ट ये बीस साल भी इसने राज किया। ऐसा हमने कल के लेक्चर बारह सौ छः से लेके बारह सौ एटी सिक्स तक हमने ये सारा सारा कल किसमें हमने देख लिया था। इसमें हमने सारी चीज़ें देखी कि जैसे इक्तेदारी सिस्टम है वो इल्तुतमिश ने इंट्रोड्यूस की थी, इसने चालीसा को इंट्रोड्यूस किया था, कैपिटल को दिल्ली में लेके गया था। ये कुतुब ऐबक था, ये फाउंडर था Delhi Sultanate का, इसको लाल बख्श भी बोला जाता था, इसका कैपिटल लाहौर में था। और गियासुद्दीन बलबन है, इसने जिल्ले इलाही जो था इसको इंट्रोड्यूस करवाया था, जो मतलब जिल्ले इलाही में अपनी भगवान है, समझ गए। उसके बाद क्या है, किसिंग सुल्तान स्पीड, ये जो नोबल्स है उनको उनको रिस्पेक्ट कम करवाने के लिए और अपना दबदबा बनाने के लिए इसने एक वहाँ पे कल्चर चालू कर दिया था, रिचुअल की कोई भी आएगा तो जो सुल्तान है उसके आके पैर पड़ेगा, ये रिचुअल भी इसने स्टार्ट कर दिया था। किसने? गियासुद्दीन बलबन ने, ये भी हमने देखा था। आगे आगे आज का जो लेक्चर है उसमें हमने हमें ये देखना है कौन सा खिलजी वाला जो है इसको देखना है हमें, Alauddin Khilji, समझ गए। Alauddin Khilji एक्चुअली ये तो एक, एक है, सारा सारा Khilji Dynasty हमें देखना है। अब ये जो Khilji Dynasty थी ये पहले ऐसी डायनेस्टी थी, मतलब शुरू Delhi Sultanate स्टार्ट हो गई, स्लेव डायनेस्टी ने वहाँ पे राज किया 1206 से लेकर कब तक, 1206 से लेकर 1288 तक। उसके बाद क्या हुआ था, 1288 के बाद क्या हुआ, जो लास्ट रूलर था Khilji Dynasty का, सॉरी इसका स्लेव डायनेस्टी का, उसको ना ये Jalaluddin Khilji था, इसने क्या कर दिया था, इसने उसको मार दिया और इसने सत्ता हथिया ली, समझ गए। Khilji Dynasty जो थे, खिलजी जो थे वो मुस्लिम डायनेस्टी ऑफ तुर्क ओरिजिन की थे, समझ गए। और उसने वहाँ पे राज किया था कब से, 1290 से लेकर 1320 तक, लगभग 30 साल तक इन्होंने वहाँ पे राज किया था स्लेव डायनेस्टी के बाद। और Alauddin Khilji जो था, Khilji become known for successful defeating against the rebel of Mongol invasion of India. Alauddin under Alauddin Khilji का राज जो था, अंडर Alauddin Khilji ने क्या कर दिया था, ये मंगोल से था, मंगोल इनको इतने गंदी तरीके से हराया था, जिसकी वजह से खिलजी का नाम जो है ना इनको जाना जाता है, ये नोन है इस चीज़ के लिए, किस चीज़ के लिए, मंगोल को हराने के लिए, समझ गया तक। ये देखो इनका मैप है, शुरू में जो था वो स्लेव डायनेस्टी आई था, जिन्होंने काफ़ी जीता था गुजरात वगैरह, हम देखेंगे वो कैसे कैसे इन्होंने क्या क्या जीता था, समझ गए। Khilji Dynasty 1290 से लेकर 1320 तक इनका ये था। हुआ क्या था बैकग्राउंड हम जानते हैं, खिलजी कैसे वहाँ पे आ गए, खिलजी रिवॉल्यूशन किसको बोलते हैं, क्या हुआ था। देखो ये जो खिलजी थे ना, इनको ना अच्छे तरीके से, इससे पहले माना जो स्लेव डायनेस्टी था वो ना इनको अच्छे तरीके से मतलब ये नहीं करते थे, क्या बोलते इसको, इनको डिग्निटी वगैरह नहीं देते थे, इनको ना चपरासी टाइप के काम देते, इनको हाई पोस्ट में, हायर पोस्ट में जॉब नहीं देते थे। तो क्या हुआ, ये ग्रुप ऑफ जो खिलजी, बाकी जो मैंने बताया ना नोबल्स, जो बालबन ने सप्रेस किया था नोबल्स को, बालबन को पता था नोबल कभी भी हमें मतलब खंजीर खोप सकते हैं, नोबल कभी भी जो पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी उसको क्रिएट करके सत्ता परिवर्तन कर सकते हैं। तो खिलजी ने क्या कर दिया, कुछ नोबल को हाथ में ले लिया और इसने क्या कर दिया, ये खिलजी कुछ नोबल को हाथ में ले लिया और जो लास्ट रूलर था स्लेव डायनेस्टी का उसके ऊपर टूट पड़ा और उसको मार दिया। और उसने क्या कर दिया, सारा सारा हाथ मतलब सत्य, इसने बोला कि अपनी भगवानी, अपनी अभी आज से Delhi Sultanate का मैं ही राजा हूँ और जो स्लेव डायनेस्टी खत्म हो चुकी है, आज से नई डायनेस्टी आती है वो है Khilji Dynasty. और ये खिलजी जो है इनको अलग अलग जगह पे मतलब जो हाईएस्ट हाई, हाई ऑफिस है वहाँ पे जॉब नहीं मिलता था, इनको अलग समझ रहेगा गंदी तरीके से चपरासी बना के रखा था स्लेव डायनेस्टी वालों ने। तो ये इसके खिलाफ जो खिलजी ने एक कांड किया था, मतलब रिवॉल्यूशन किया था, उसको बोला जाता है खिलजी रिवॉल्यूशन, समझ गया आप। तो इस तरीके से हमने बैकग्राउंड देख लिया। हमने देखा था कल तो कुतुब कल ये कुतुब ऐबक, नसीरुद्दीन शाह, एक्चुअली दो नंबर इतने तीन नंबर, तीन नंबर कौन था, रजिया बेगम थी, रजिया बेबी, उसके बाद नसीरुद्दीन शाह, उसके बाद गियासुद्दीन बलबन। ये तो हमने कल के लेक्चर में देखा था। अब कल की तरह ही हम क्या करेंगे, ये जो पहले चार्ट है ना, चार्ट में पूरा पूरा स्टोरी सुन समझ लेंगे, उसके बाद उसको फुल फ्लेज में देखेंगे, समझ गए। यहाँ पे देखिए खिलजी यहाँ तक कब बारह सौ एटी सिक्स तक कौन था लास्ट में, देखो यहाँ पे बारह सौ एटी सिक्स तक कौन था, जलालुद्दीन बालबन था। अब बालबन के बाद क्या हुआ, बाद में जो स्लेव डायनेस्टी के जो बालबन के पोते वाते वो राजा बन गए, पर वो सही से कुछ काम नहीं कर सके। उसके बाद नाइन बारह सौ नब्बे में ये Jalaluddin Khilji जो है ना, इसने मार मरवा दिया। लास्ट जो राजा था स्लेव डायनेस्टी उसको मरवा दिया। बारह सौ नब्बे में इसने नई जो डायनेस्टी इसका मतलब उसको फाउंड किया Khilji dynasty under Delhi Sultanate, समझ गए। Delhi Sultanate वैसे वैसे, दिल्ली कैपिटल वैसे वैसी, बस डायनेस्टी चेंज हो गई, राजा चेंज हो गया। तो Jalaluddin Khilji इस ये फाउंडर, आप एक बार देखो नोटिस करो यहाँ पे, ये फाउंडर, ये भी आगे तुगलक में फाउंडर कितना साल तक रहा था, पाँच साल, इधर फाउंडर छः साल, इधर चार साल, मतलब साला ये फाउंडर जो होते थे बहुत जल्दी निकल लेते थे ये। क्यों क्यों पता है क्या, अब Jalaluddin Khilji जब राजा बना था तब वो सत्रह अस्सी या नब्बे साल का था, क्योंकि ये पूरी ज़िंदगी ये इन्होंने चपरासी की होती है। और फिर मतलब जो पहला डायनेस्टी, मतलब जब कोई भी डायनेस्टी चेंज होती है तो नई डायनेस्टी जब आती है उसका जो राजा होता है पहला जो आता है ना, वो नया लौंडा थोड़ी रिवॉल्यूशन कर सकता है। एक बहुत खुरापती आदमी रिवॉल्यूशन करेगा ना तभी तो वो सत्ता परिवर्तन होगी, तो वो बहुत ही बुरा होता है, इसलिए वो जब राजा बनता है तो निकल लेता है वो दस साल से पहले ही, समझ गए। ये फाउंडर था Khilji Dynasty का, इसने छः साल तक रूल किया था, बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ नाइन्टी सिक्स तक। इसको ना क्लेमेट्री बोला, मतलब क्या है, क्लेमेंसी के लिए जाना जाता था। ये बहुत ये था, लिबरल, लिबरल था, टोलेट था, सेकुलर भी था ये, समझ गए। मतलब ये जाति नहीं करता था, हिंदुओं को तर, मतलब तंग नहीं करता था, इस, इस, इसके लिए ये नो नहीं, समझ, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा था हमारा विलन ऑफ दी, समझ गया, उस टाइम का मिडिवल कौन था, Alauddin Khilji. इसने बीस साल तक राज किया था, बीस साल तक राजा था ये, नाइन्टी सिक्स से लेके तेरह सौ सोलह तक की था ये। इसने कारा को जीता था, गुजरात को जीता था, और रणथंभौर को जीता था, और चित्तौड़गढ़ को भी जीता था। पद्मावत मूवी में हमने देखा होगा ये चीज़ें वहाँ पे इसने जीता था। इसके बारे में और डिटेल में पढ़ना है अभी, जो हम देखेंगे फुल फ्लेज में, उसमें काफ़ी चीज़ें इसने, इसने बहुत काम किया था। इस पर क्वेश्चन आता है, मतलब ये आपको पता है क्या, यहाँ अंगठा बहादुर था, इसको कुछ नहीं आता था, पढ़ा लिखा कुछ भी नहीं था, पर इसने एडमिनिस्ट्रेशन बहुत बढ़िया करता था ये। उसके बाद उसी टाइम पे एक पोएट हुआ करता था Amir Khusro, ये उसको तूती हिंद बोला जाता था। ये सितार और कवाली जो है ना, अभी ये जो कवाली जो गाते हैं ना, भर दो जोली, ये वाली कवाली, समझ गया, ये वाली जो कवाली होती है गाने मुस्लिम मतलब जो गाते हैं, ये कवाली का फाउंडर ही कौन, Amir Khusro. Amir Khusro कब का था, बारह सौ फिफ्टी वन से लेकर तेरह सौ पच्चीस, तो बारह सौ सेंचुरी मतलब तेरह सौ सेंचुरी में इसने वो कवाली जो है ना, समझ गए का, कवाली का ये कर दिया था, ईजाद कर दिया था, और तब से ये कवाली चल रही, समझ रहे क्या। कवाली मतलब कौन से, वो वाले गाने जो इतना जिंदा रहने के लिए ते, ऐसे टाइप के जो गाने होते हैं ना, आपको पता होगा अभी, समझ गए, उसको कवाली बोलती है। तो वो कवाली जो क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन आ चुका है आर्ट एंड कल्चर में कि कवाली का इन्वेंटर कौन है, तो वो कवाली का इन्वेंटर जो है ना Amir Khusro है। इसको याद रखो Amir Khusro, ये इसको हम देखेंगे बाद में। इसने काफ़ी राजा, मतलब ये जब था ना पोएट, कितने छः पाँच मतलब पाँच छः राजा बदल गए थे। पाँच छः राजा मतलब कैसे, देखो ये राजा बन गया Jalaluddin Khilji, छः साल में इसको Alauddin Khilji ने टपका दिया, ये राजा बन गया। इसके बाद ये, इसके बाद ये आया जल, समझ गए कैसे, इसके टाइम पे पाँच छः राजा थे और वही पे वो पोएट था, समझ ये इतना डरता था ना Alauddin Khilji से। Alauddin Khilji ने पूरी हिस्ट्री उसको चेंज करवाई थी इससे। इसको बोला था जो जो चीज़ में हिस्ट्री में जहाँ जहाँ मेरा नाम नहीं वो सारा सब का सब जला दे तू, जब सिर्फ मेरा जो नाम है वही रख, समझ गए। तो ये फिफ्टी फाइव साल तक जिया था ये।
उसके बाद आगे क्या है, ये देखो Mubarak Khalji, तो ये Alauddin Khilji के पास उसका जो बेटा है Mubarak Khalji, ये राजा बना था, पर इसको खुसरो खान ने मार दिया। एंड खुसरो खान को ये मतलब ये क्या है, गजनी मलिक ने मार दिया, जिसका नाम है जियाउद्दीन, समझ गए, तुगलक। तो बाद में तुगलक डायनेस्टी आ गई थी, समझ गए। तो ऐसे हमारे जलालुद्दीन जो बूढ़ा हुए, ये छः साल तक राजा थे, नब्बे से लेकर नाइन्टी सिक्स तक, नाइन्टी सिक्स से लेकर सोलह तक हमारे अलाउद्दीन भाई ये राजा थे, मतलब ये सुल्तान थे दिल्ली के। और बाद में सोलह से लेकर बीस तक Mubarak Khalji थे, और वापस बाद में डायनेस्टी चालू हो गई थी। Alauddin Khilji ने खरज जो है इसका मतलब ये खरज सिस्टम जो था रेवेन्यू लैंड रेवेन्यू सिस्टम, इसका ईजाद किया था। जैसे इक्तदारी सिस्टम किसने लाई थी, इल्तुतमिश ने, वैसे खरज सिस्टम Alauddin Khilji ने लाई थी। इस पर क्वेश्चन आ सकता है। अब एक एक देखते हैं, मतलब ये तो हमने स्टार्ट में देख लिया, सारा सारा पढ़ लिया हमने, समझ देखा स्टोरी हमने सारी सुन ली। बारह सौ नाइन्टी सिक्स से बारह सौ नाइन्टी नब्बे में चालू होता है और तेरह सौ बीस में खत्म हो जाता है। अब एकदम डिटेल में देखते हैं। Khilji Dynasty सेकंड डायनेस्टी थी। पहली डायनेस्टी कौन सी थी? पहली स्लेव डायनेस्टी थी, कहाँ पे? Delhi Sultanate पे। ये दूसरी डायनेस्टी है। स्लेव डायनेस्टी अंडर बाद में क्या होती है, अंदर से वीक हो गई थी, वीक हो गई थी बिकॉज इंटरनल रिबेलियन, अंदर से काफ़ी लोग बागी हो गए थे, इसलिए ये ये हो गई थी, वीक हो गई थी। कौन सी? स्लेव डायनेस्टी। तो स्लेव डायनेस्टी को ये जो खिलजी मतलब खिलजी Jalaluddin Khilji, इसने जो इसने क्या कर दिया, मुइजुद्दीन कोई कोईदा क्या है, कोईकाबाद, अबे क्या नाम है बे, ये क्या है, कोईकाबाद, ओके, मुइजुद्दीन कोईकाबाद, the last operating sultan of slave dynasty, जो लास्ट ऑपरेटिंग सिस्टम था स्लेव डायनेस्टी का, इसका मुइजुद्दीन ये कुलता साहब, समझ रहे क्या, इसको टपका दिया किसने, Jalaluddin Khilji ने। और Khilji Dynasty को फाउंड किया कहाँ पे, बारह सौ नब्बे में। बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ तेरह सौ बीस तक ये यहाँ पे रही थी, समझ गए। Khilji Dynasty उन्होंने काफ़ी मुस्लिम जो इंपीरियलिज्म है इसको काफ़ी बढ़ाया था यहाँ पे। फाउंडर कौन है Khilji Dynasty का? Jalaluddin Khilji है, अलाउद्दीन नहीं है। सत्तर ओल्ड था, देखो मेरे बारे में बूढ़ा होता, सत्तर साल का था ये, सत्तर साल में ये राजा बन गया था, समझ गए। सत्तर साल हो गए थे, मतलब जाने की उम्र हो गई थी, फिर भी पावर चाहिए थी इसको। सत्तर साल में ये राजा बन गया था। ये बहुत जेनरस था और लेनियंट था, मतलब उदार था ये, समझ गए, मतलब किसी को ये ये नहीं करता था ये। अब क्या हुआ था, ये मालिक देखो अभी क्या हुआ था, बालबन जो था ना, बालबन कब तक, एटी एट तक था, एटी एट तक बालबन राजा था। इसके बाद नब्बे में ये बन गया कौन, खिलजी। अब बालबन का एक नेफ्यू था, नेफ्यू मतलब कौन, ये भती भतीजा या जिसको बोल सकते हैं भतीजा बोल सकते हैं। बालबन का इसका नाम था मालिक क्या है, चज्जू। ये कारा का गवर्नर था। अब ये कारा का गवर्नर था, अब ये बालबन का था, फिर भी इसने क्या कर दिया, उसको बोला देखो कारा का पे पता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ ऑफ इलाहाबाद जो है, इन द डिस्ट्रिक्ट इलाहाबाद जो है उत्तर प्रदेश में, वहाँ पे कारा एक सिटी। तो इसने बोला उसको चलो तू बालबन का भतीजा है, समझ जाए, उसका नेफ्यू तू, फिर भी मैं तुझे अलाउ करता, तू अपना वहाँ पे गवर्नर है। और मेरे जैसे कि जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ, कांग्रेस का कोई मिनिस्टर है, सत्ता परिवर्तन हुई, बीजेपी वहाँ गवर्नमेंट आ गई, बीजेपी ने बोला कांग्रेस को देखो मैं तुम्हें गवर्नर, हम तुम्हें मिनिस्ट्री देते हैं, तुम वहाँ हमारे अंदर काम करो बीजेपी के अंडर, समझ रहेगा। उस तरीके से इसने उसको बोला। पर बाद में क्या हुआ, ये भाई साहब उंगली करने लगा, कौन, मालिक चुंगू जो है, इसने रिवॉल्ट करने लगा। फिर मालिक चुंगू जो है इसने रिवॉल्ट कर दिया, तो इसने अपना सन इन लॉ जो है, सन इन लॉ मतलब कौन, जमाई, इसका मतलब भतीजा भी था, जमाई भी था Alauddin Khilji, इसको भेजा। Alauddin Khilji ने ये मालिक चुंगू जो है इसको एकदम प्यार से मार दिया, समझ गए। और एक्सपीडिशन टू देवगिरी, एंड वो कारा में, और इसने क्या कर दिया देवगिरी में, देवगिरी जो था वहाँ पे बारह सौ नाइन्टी टू में इसको मारा। बारह सौ नाइन्टी सिक्स में क्या हुआ, ये देवगिरी जो है औरंगाबाद पता है ना, वहाँ पे आया है इसने देवगिरी को, देवगिरी में इसने काफ़ी मतलब वो राजा को हरा दिया वहाँ के, वहाँ पैसा वैसा बटोरा। अब ये जो ये था ना कौन, Jalaluddin Khilji, Jalaluddin Khilji को किसी ने बताया कि ये बहुत तेज़ है, कौन, Alauddin Khilji, ये आगे जाके राजा बन सकता है, आप इसको थोड़ा कम कर दो। पर Jalaluddin Khilji को लगा चलो मेरा भतीजा है, मेरा सन इन लॉ है, जाएगा तो जाने दो। फिर इसने क्या बोला, तू एक काम कर, तू कारा में आ जा, समझ गया अभी। अब कारा इनके पास है, देवगिरी मतलब औरंगाबाद, कारा मतलब उत्तर प्रदेश, तो ये कारा वहाँ पे गया और इसने Alauddin Khilji ने वहाँ पे अपना जो सन इन मतलब ससुरा, फादर इन लॉ और अपना अंकल, उसको समझ रहे क्या, देखो यहाँ पे ट्रिम क्या है, ये क्या है, टीचर रोसली क्या है क्या पता नहीं, मर्डर मतलब पता नहीं कैसे मार दिया इसने, टॉर्चर होगा पता नहीं, ट्रीट ऐसे इसको मरवा दिया। बाद में क्या है देखो, और बाद में क्या इसने अपने अंकल को, और जो अंकल ही उसका क्या था मतलब इसने अपने चचेरी बहन से शादी की थी, उसको मार दिया। और फिर ये दिल्ली का क्या बोलता है सुल्तान, इसने थ्रोन ऑफ दिल्ली मतलब दिल्ली का जो ये सल्तनत, दिल्ली का जो गद्दी इसने वहाँ पे काजी काबिज कर लिया और ये दिल्ली का ये बन गया था सुल्तान। तो यहाँ पे हमने बेसिक देख लिया, ये बेसिक था बस, समझ रहे क्या। अभी हम वापस देखते हैं अलाउद्दीन ये Khilji Dynasty जो थे, Alauddin Khilji, Jalaluddin Khilji, Alauddin Khilji, Amir Khusro और Mubarak Khalji, इन चारों के बारे में आज के लेक्चर में हमें देखना है। सबसे पहले देखते हैं कौन सा, ये Alauddin Khilji, सॉरी Jalaluddin Khilji फर्स्ट सुल्तान था Khilji Dynasty का, बारह सौ नब्बे से लेकर नाइन्टी सिक्स तक काफ़ी बार रिपीट हो रहा है। टॉलरेट था हिंदू की तरफ, मतलब ये हिंदू को ज़्यादा तंग नहीं करता था। ये क्या है, he is poly made fail to control दी, ये देखो नोबल्स जो थे ना, नोबल्स की हेल्प लेके ये राजा बना था और बाद में हिंदू की तरफ टॉलरेट था, इसलिए नोबल्स इससे ना खुश थे। इसको क्या है, क्लेमेंसी जलालुद्दीन भी बोला जाता है, मतलब क्या, जो पीस को चाहता था विदाउट वायलेंस, ये वायलेंस वायलेंस में बिलीव नहीं करता था, ये बोलता था शांति पूरा समझ समझ रहे इशारा इशारा करेंगे। ये मो, ये मालिक चुक, ये क्या है, आ, क्या है, छज्जू जो था, जो इसका था क्या नाम इसका, बलबन का नेफ्यू था, इसने रिवॉल्ट किया था कारा में। Alauddin Khilji ने गवर्नर उसको मार दिया और गवर्नर ऑफ कारा बन गया था। Alauddin Khilji नेफ्यू भी था, अल्सो उसका सन इन लॉ भी था, इसकी बेटी से उसको शादी होगी करवा दी थी। मंगोल्स ने अटैक किया था Jalaluddin Khilji के टाइम, फिर उसने अच्छे तरीके से उसको ये कर दिया था, टैकल किया था। और Mongols attack once under the ये क्या है, उलुग खान जो था, इसके अंडर मंगोल्स ने अटैक कर दिया था। ये accepted the Islam and was given Sultan daughter. इसने इसे शादी मतलब ये जो मंगोल अटैक करने आया था इसको पकड़ लिया, इसको मुस्लिम बना दिया इन्होंने, समझ गए, इसकी बेटी से शादी करवा दी, समझ गए, उसको अपनी बेटी से शादी करवा दी और उसको सेटल कर दिया नियर दिल्ली। मतलब देखो ये साला मतलब दुश्मन आया हमें अटैक करने के लिए, उसको अपने धर्म में कन्वर्ट कर लिया, उसको जमाई बना दिया और दिल्ली के साइड में सेटल करवा दिया। ऐसा इसने किया था, मंगोल्स को अच्छे से रोका था इसने, पर अगले वाले में बहुत ही बेकार से रोका था। अब इस पे क्वेश्चन क्या आता है देखो, और एक ये क्या है, तबकुत, ये ये भी यार ये ये जो उर्दू वर्ड है ना बहुत ये होते हैं, तबकत ये नजरी, तबकत ये नजरी मतलब क्या, नसरुद्दीन जो शाह था ना उस तक का जो सारा मतलब जो हमने पढ़ा Delhi Sultanate के बारे में नसरुद्दीन शाह तक, वो सारा सारा जो है ना ये मिनहाज उस उस सिराज, ये बंदा है, इसने लिखा था ये इस बुक में। उसके बाद तारीख फिरोज शाही, ये ज़ियाउद्दीन बर्नी, ये भाई साहब ने लिखा था, इससे हमें ये चीज़ें पता चली सोर्स, समझ गया। फिरोज शाही ये क्या है, क्या नॉन स्टेट स्पॉन्सर, वो छोड़ जान दो। तो ये जो था ना बंदा कौन सा, यहाँ पे देखो ये खुसरो, नहीं नहीं खुसरो ने एक बुक लिखी थी, उसका नाम क्या है, मुफ्ताहिल फुतो। मुफ्ताहिल फुतो, ये जो खुसरो जो था Amir Khusro, इसने बुक लिखी थी, उसने लिखा था Jalaluddin Khilji के बारे में उसमें, समझिए। और उसके बाद क्या है, ये नहीं, ये आगे देखते हैं हम, समझ गए क्या, Alauddin Khilji के बारे में आगे देखते हैं। आगे चलो, Jalaluddin Khilji ने और क्या क्या किया था, ये इसने gain good goodwill of nobility, nobility का जो गुडविल कमाई थी इसने, नोबल का जो था समर्थन हासिल किया था, इसलिए तो इसने सत्ता परिवर्तन किया था। ये टॉलरेंट पॉलिसी अपनाता था, हिंदुओं के खिलाफ ज़्यादा नहीं था ये, समझ रहे क्या। अवॉइडिंग हार्श पनिशमेंट, ज़्यादा हाई लेवल पनिशमेंट नहीं देता था। जैसे हमने बालबन को देखा था, बालबन क्या करता था, कोड़े लगवा देता था, जिंदा जला देता था, पॉइजन दे के मारवा देता था, समझ गए। Of the view that the state should be based on the willing of support of the people, secular state. ये चाहता था कि जो मेरा राज होगा ना, मतलब जिस यहाँ पे दिल्ली देखो, ये बोल रहा है कि मेरा जो राज होगा वो लोगों को लोगों के सपोर्ट द्वारा मतलब दिया हुआ राज होगा, जहाँ पे जनता का सपोर्ट हो, ऐसा मुझे राज बनाना है, ऐसा सेकुलर स्टेट मुझे बनाना है, जहाँ हिंदू मुसलमान ना हो, जहाँ दंगे वंगे ना हो, जहाँ पे कास्टिज्म या रिलीजन जो होता है रिलीजियस वार वो ना हो, ऐसा एक सेकुलर स्टेट मुझे बनाना है, ऐसा Jalaluddin Khilji का मानना था। तो अच्छे इसका विचार वाला बंदा था Jalaluddin Khilji, समझ गए। बस इतने इसके बारे में इतना ही हमने देखा, इस पर कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। देखो ये ये जो है ना मुफ्त फितो, इसको याद रखो। उसके बाद ये इसमें और क्या रखने का याद रख सकते हैं, हाँ फर्स्ट सुल्तान Khilji Dynasty को किसने फाउंड किया, कब से कब तक राजा था, समझ रहे क्या, Amir Khusro किसके टाइम पे था, ये देखो एक ये जो और क्या है, और इतने क्वेश्चन आ सकते हैं, बात बाकी ज़्यादा कुछ नहीं बन सकता। आगे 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 देखो ये आगे हमें देखना है ये भाई साहब के बारे में। इनका नाम है जलालुद्दीन, जलालुद्दीन नहीं, इसका नाम है अलाउद्दीन, Alauddin Khilji. इसका रियल नाम जो था Alauddin Khilji का वो था अली गुरशब। ये Delhi Sultanate में नाइन बारह सौ नाइन्टी सिक्स में क्या बने थे Jalaluddin Khilji के बाद ये राजा मतलब सुल्तान बने थे दिल्ली एम्पायर के, Delhi Sultanate के सुल्तान बने थे। ये सेकंड रूलर थे Khilji Dynasty के and most power ruler that rule in Delhi Sultanate. मतलब देखो क्या लिखा है, ये Delhi Sultanate के दूसरे नंबर के राजा थे, सुल्तान थे, समझ रहे हैं, क्योंकि दिल्ली पहला कौन था, Alauddin Khilji था, स्लेव डायनेस्टी था, फिर ये क्या Khilji Dynasty था, उसके बाद समझ रहे हैं दूसरा आगे वाला जो था तुगलक डायनेस्टी, तो ऐसी काफ़ी डायनेस्टी थी ना। उसके बाद लास्ट में क्या थी, लास्ट में जो ये डायनेस्टी थी इसमें Delhi Sultanate में जिसको बाबर ने हराया था, ऐसी चार पांच डायनेस्टी थी Delhi Sultanate में। तो दो नंबर की डायनेस्टी का दो नंबर का राजा था, समझ गए। बट ये मोस्ट पावरफुल रूलर और किसका मोस्ट पावरफुल था, जैसे हमने बालबन के बारे में पढ़ा था कि बालबन स्लेव डायनेस्टी का सबसे पावरफुल राजा था, वैसे Alauddin Khilji Khilji Dynasty का पावरफुल राजा नहीं था। सारी Delhi Sultanate में ये जो पांचों पांच डायनेस्टी थी ना, पांच डायनेस्टी में सबसे पावरफुल अगर कोई होगा तो Alauddin Khilji था, समझ गए। बहुत ही हाईली एम्बिशियस पर्सन था। एम्बिशियस मतलब क्या, इतना एम्बिशियस था, इसको ना हिस्ट्री में अपना नाम दर्ज करना था, इसको चाहता था कि लोग बस मेरे बारे में पढ़े, बहुत एम्बिशियस था, बहुत इसको बड़ा बनना था। शुरू में क्या था, अर्ली अवध का गवर्नर था, पर बाद में क्या हो गया था, जलाल अपने चाचा को मार के, अपने ससुरे को मार के इसने बाद में राजा बन गया था। तो इसने बीस साल तक रूल किया था, सॉरी बीस साल तक रूल किया था इसने। तो देखो despite the fact that Alauddin Khilji was illiterate, illiterate मतलब क्या, ये पढ़ा लिखा नहीं था कुछ भी, but he was able soldier, बहुत ही एबल सोल्जर था। इसने क्या कर दिया था, कमांडिंग, इसने एक्सपेल मतलब बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था इसने आर्मी को आ, मतलब कंट्रोल करने में। उसके बाद इस expanded the territory of Delhi Sultanate to down to south, south तक इसने Delhi Sultanate को ये कर दिया था, इंडस से लेकर बंगाल तक, यानी हिमालय से लेकर विंध्यन तक इसका एम्पायर इतना बड़ा था। इसने डिफीटेड द रूरल राजा रामचंद्र ऑफ देवगिरी, जो देवगिरी का राजा, इसको इसने हराया था, जो औरंगाबाद में फिलहाल अभी, समझ देखा औरंगाबाद जो था पहले वो देवगिरी था, समझ गए। देखो ये ये यहाँ पे दिल्ली है, ये वहाँ पे पानीपत है, ये देवगिरी जो है अभी फिलहाल देवगिरी फोर्ट, देखो औरंगाबाद में आपको पता होगा देवगिरी फोर्ट है, वहाँ पे एक राजा था, इसको उसने हरा दिया था बारह सौ में, समझ गए, बारह सौ नाइन्टी सिक्स के मतलब तेरह बारह तेरह के आसपास ये Alauddin Khilji ने। अब ये नॉन क्यों पता है क्या, इस ये किस चीज़ के लिए फेमस है पता है, मिलिट्री रिफॉर्म्स। इसने बहुत बढ़िया मिलिट्री रिफॉर्म्स किए थे। इसकी एक्सपांशनरी जो एक्सपांशन पॉलिसी थी, एक्सपांशनरी मतलब क्या, इसने एम्पायर को बहुत एक्सपांड किया था, बहुत बढ़ाया था, ये वाली पॉलिसी। उसके बाद मार्केट कंट्रोल पॉलिसी, इसने मार्केट को बहुत बढ़िया कंट्रोल किया था। मतलब Alauddin Khilji Delhi Sultanate का इकलौता ऐसे राजा था जिसके टाइम पे कभी फेमस मतलब लोग भुखमरी से मरे नहीं थे। Alauddin Khilji के टाइम पे कभी लोग कोई भी आदमी भुखमरी से नहीं मरा था, समझ गए, क्योंकि इसकी मार्केट कंट्रोल पॉलिसी बहुत बढ़िया थी। टर्न कोट पॉलिसी, इसके टाइम पे करप्शन बिल्कुल नहीं होता था, क्योंकि इसने ना ऐसा मतलब एक सिस्टम लाया था जिससे कोई करप्शन नहीं कर सकता। और कल्चरल डेवलपमेंट, ये सारी सारी जो ये चीज़ें, ये Alauddin Khilji इस इन चीज़ों के लिए Alauddin Khilji बहुत फेमस है। वो सारी सारी चीज़ें हमें देखनी, समझ गए। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई, Alauddin Khilji was very smart, बहुत smart and able administrator who translate his thought into action and meet his ambitious target in very less amount of time. ये अपने आप में इतनी बढ़िया चीज़ है। देखो आप वापस हम एक बार पढ़ते हैं इसको। ये बहुत स्मार्ट आदमी था, आदमी था ये बहुत ही होशियार आदमी था, एबल एडमिनिस्ट्रेटर था ये। इसकी औकात थी कि ये इसको बस वो दिमाग था कि ये एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता था जी। और इसने क्या कर दिया था, ये ऐसा एडमिनिस्ट्रेटर था जिसने अपने जो थॉट्स है, अपने जो विचार है, इनको एक्शन में तब्दील किया था। बहुत ही कम समय में इसने अपने जो टारगेट्स थे इसको अचीव किया था, समझ गए। ऐसे बहुत कम लोगों के लिए ऐसा लिखा जाता है, तो ये इसके लिए Alauddin Khilji के लिए लिखा गया था। अब देखो यहाँ पे ये क्या है, इसने अडॉप्टेड मेथड, ये हम आगे देखते हैं। ये देखो Alauddin Khilji के बारे में इतनी चीज़ें देखनी, उसकी एक्सपांशन पॉलिसी, ये मंगोल का इन्वेजन को कैसे रोका था, मिलिट्री रिफॉर्म क्या कहते हैं, डोमेस्टिक पॉलिसी क्या थी, एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिसी क्या थी, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, मार्केटिंग सिस्टम क्या थी, टर्न कोट पॉलिसी क्या थी, और cultural contribution of Alauddin Khilji, ये सारी सारी चीज़ें अभी हमें अभी देखनी। तो चलिए आगे, सबसे पहले क्या, Alauddin Khilji invasion in north. Alauddin Khilji ने नॉर्थ में क्या कैसे इन्वेजन किया था और साउथ में दो जगह उसने इन्वेजन किया था, दो जगह उसने ये जो टेरिटरी उसको एक्वायर किया था, अपने इसमें मिला दिया था एम्पायर में। सबसे पहले इसने नाइनटीन बारह सौ नाइनटीन बारह सौ नाइन्टी सिक्स में सुल्तान बन गया। बारह सौ नाइन्टी सिक्स में इसने गुजरात में अटैक कर दिया और गुजरात से इसने क्या, गुजरात में क्या कर दिया, इसने अटैक करने के बाद गुजरात को अपने एम्पायर में मिला लिया। बाद में तेरह सौ एक में इसने रणथंभौर जो फोर्ट है राजस्थान में उस पर अटैक कर दिया और बाद में चित्तौड़गढ़ पद्मावत जो थी वो वहाँ पे इसने अटैक कर दिया था और इसको अपने एम्पायर में मिला लिया था, समझ गया। यहाँ पे देखो ये जो मोहम्मद जायसी जो था, मालिक मलिक मोहम्मद जायसी, इसने ये पद्मावत जो है वो किताब लिखी थी। कब लिखी थी पता है क्या आपको? ये हुआ था कांड कब? 1303 में। और इसने किताब लिखी थी 1450 के आसपास, समझ गए। तो लोगों का, काफ़ी लोगों का मानना है कि ये जो स्टोरी पद्मावती, ये पद्मावती थी कि नहीं पता नहीं, पर ये स्टोरी गलत है कि Alauddin Khilji उसको समय उसके चक्कर में वहाँ पे गया था। क्योंकि जो किताब है ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी क्या चल रहा है, अभी 2020 चल रहा है और अभी कोई राजा किसी देश मतलब कोई देश दूसरे देश पे अटैक कर देता है और अगर इसकी स्टोरी 2150 में लिखी जाती ना तो ज़रूरी नहीं कि ये स्टोरी सही होगी, समझ गए। क्योंकि बाकी कोई किसी जगह दूसरी, ये पद्मावत जो था ना स्टोरी, ये इसका जिक्र बाकी कई जगह नहीं, समझ गए क्या। तो पता नहीं सच है झूठे, काफ़ी लोग बोलते सच है, कुछ लोग बोलते झूठे, तो कॉन्ट्रोवर्सी तो ये भी इस टाइम पे थी वो, समझ गए। और जब इसने ये था ना Alauddin Khilji जब गुजरात में गया था ना, इसने 1301 में गुजरात में जब अटैक किया था ना, तो इसको ना ये कुछ लोग बोलते हैं बाइसेक्सुअल था। बाइसेक्सुअल मतलब इसको लौंडों में भी इंटरेस्ट था और लड़कियों में भी इंटरेस्ट था और लड़कों में भी इंटरेस्ट था, ये बाइसेक्सुअल था दोनों के साथ इसको, मतलब बाइसेक्सुअल मतलब ऐसे लोग जो लड़कों के साथ भी सेक्स कर सकते हैं, लड़की के साथ भी सेक्स कर, कर सकते हैं, कर सकते मतलब उनको उनमें इंटरेस्ट होता है, अट्रैक्शन, समझ रहे हैं उस टाइप का जो है वो एकदम फ्रैंकली बता रहा हूँ आपको। तो ऐसा बोला जाता है ये बाइसेक्सुअल था। तो इसने जब गुजरात में ये 1301 में जब ये जीता था वहाँ पे, तो इसने वहाँ से ना एक, एक स्लेव को, एक बहुत चिकना स्लेव था, समझ, एक लड़का था बहुत चिकना, इसको इसने वहाँ पे गे था वो एक्चुअली, उसको खरीद लिया था, समझ गए, क्योंकि उसको पसंद आ गया था वो, इसलिए उसी चीज़ के लिए जो आप सोच रहे हैं। तो ये गे गे था, तो उस गे को इसने खरीद लिया और बाद में इसको एडमिनिस्ट्रेशन में इसने उतार दिया और इसने बहुत बढ़िया काम किया। मतलब बाद में इसने क्या कर दिया, साउथ कैंपेनिंग, Alauddin Khilji को साउथ इंडिया में काफ़ी जो एम्पायर है उसको तबाह करके अपने एम्पायर में मिला था, क्योंकि इसको बहुत बड़ा बनना था। तो Alauddin Khilji जो था पहला सुल्तान था Delhi Sultanate का जिसने साउथ इंडिया में अटैक किया। अब तक हमने जो देखा स्लेव डायनेस्टी देखा हमने और Jalaluddin Khilji तक देखा, अब तक Delhi Sultanate का कोई राजा था क्या जिसने साउथ इंडिया में अटैक किया था? नहीं। तो Alauddin Khilji पहला राजा था या सुल्तान बोल सकते हैं उसको Delhi Sultanate का, जिसने साउथ में डेयरिंग की थी वहाँ पे। इसने अपना जो मालिक कफूर है ये चिकना, इसको वहाँ पे भेजा था साउथ के एक्सपीडिशन करने के लिए, साउथ को जीतने के लिए। तो southern conquest led by Malik Kafur, इसने ये जो मालिक काफर था इसने पूरा साउथ इंडिया जीत के दिया था इसको, समझ गए। He bought and allow, he bought by Alauddin Khilji. देखो मैंने बताया ना गुजरात मार्केट से इसको खरीदा था। तो ये जो चिकना था ना, देखो यहाँ पे महाराष्ट्र में जो था ये किंग रामचंद्र देवगिरी, ये 1305 में इसको हराया था, वो देवगिरी जो औरंगाबाद, इसको अपने एम्पायर में मिला लिया। किंग प्रताप रुद्र देवा, ये कंकरे डायनेस्टी, ये वारंगल जो आंध्र प्रदेश वहाँ पे। उसके बाद किंग वील बल्लाला, इस पे क्वेश्चन नहीं आता, मैं बस बता रहा हूँ कर्नाटका का। उसके बाद मदुरई में तमिलनाडु, Alauddin Khilji ने क्या कर दिया था, रामेश्वरम में एक मॉस्को बनाई, अभी भी है वहाँ पे एक मस्जिद बनाई थी। तो ये तमिलनाडु कर्नाटक ये सारी सारी जो चीज़ें ना साउथ इंडिया में एक्सपीडिशन, ये जितवा के दी थी Alauddin Khilji को, किसने पता है क्या, ये चिकने ने। मतलब अभी आप हम जो अभी फिलहाल हम कैसे देखते हैं, कोई बंदा अगर गे तो हम क्या बोलते हैं ये वो गे, समझ रहे क्या, मतलब हम उसको किस किस नज़र से देखते हैं। अब भाई साहब आप चल रहे हैं 2020, समझ गए क्या, 1300 के टाइम पे, मतलब लगभग 700-800 साल पुराना पहले एक गे ने पूरे साउथ इंडिया को जितवा के एक नॉर्थ इंडिया के एम्पायर में Delhi Sultanate में मर्ज किया था। तो समझ गए, don't underestimate the gay. आगे आगे क्या है, ये हमने देख लिया, इसका एक्सपेंशन पॉलिसी देख ली नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया। अब मुगल इन्वेजन देखते हैं। अब मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ, मैंने जैसे बोला था ना कल आपको बताता हूँ।
क्या हुआ था पता है क्या, मंगोल जो थे ना, मंगोल्स ऊपर जैसे मैंने बताया सेंट्रल एशिया में मंगोल्स रहते थे, और वो उन्होंने आसपास में जो सीरिया अफगानिस्तान जो है ना पूरा तबाह करके पूरा उधर कांड कर दिया था, पूरा पूरा जो है ना अभी के वो देश ईरान फिरान, वहाँ सारी तबाही का कारण एक ही चीज़ है, वहाँ मंगोल ने वहाँ पर राज किया था। मंगोल जहाँ जाते थे जिस चीज़ को मतलब जो एम्पायर है जिन जिन जिनको हराते थे, जो, जो उन वहाँ के सारे लोगों को जला देते थे, उनका एम्पायर भी जला देते थे। तो हाई लेवल कमी नहीं थे मंगोल, समझ रहे क्या, दरिंदे बोल सकते, दरिंदे उस टाइप के थे। अब इन्होंने क्या कर दिया था, इन्होंने जो हमारा शुरू में जो Alauddin Khilji था, Alauddin Khilji नहीं सॉरी कुतुब बिन ऐबक जो था, उसके बाद कौन था उसका जमाई इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के टाइम पे क्या हुआ था, मंगोल्स ने किसी वो सेंट्रल एशिया में एक राजा को हरा दिया, तो वो जो राजा था मुस्लिम शासक था वो वो बाकी इंडिया में आ गया। अब इल्तुतमिश का राज कब था, इल्तुतमिश 1210 में बना था राजा, समझे, बारह सौ छब्बीस थर्टी सिक्स तक, छब्बीस साल तक ये राजा था कौन, इल्तुतमिश। अब हुआ क्या, इल्तुतमिश के टाइम पे 1210 से लेके बारह सौ थर्टी सिक्स तक ऐसे छब्बीस साल तक राजा था कौन, इल्तुतमिश। और पहला कौन था, बारह सौ छः से लेके बारह सौ दस तक हमारा ये कुतुब बिन ऐबक। तो इल्तुतमिश के टाइम पे मंगोल्स ने ये राजा वो भाग के आ गया यहाँ पे, जिसको चंग, चंगेज़ खान ने जिसको हराया था वो भाग के पनाह लेने के लिए इंडिया में इल्तुतमिश के पास आया। अब इल्तुतमिश को पता था इसको अगर पनाह देंगे तो मंगोल्स अटैक कर देंगे, इल्तुतमिश की फट गई। इल्तुतमिश ने बोला भाई तू दूर रहे हमसे, तेरे चक्कर में हमें मेरे मुझे अपना एम्पायर नहीं ये करना है, खो, खोना है, समझ रहे क्या। तो फिर मंगोल्स ने जो था Alauddin Khilji, सॉरी क्या नाम है इसका, चंगेज़ खान, ये खुश हो गया, इसको लगा अच्छा हुआ इसको शेल्टर नहीं दिया, तो उन्होंने इंडिया पे अटैक नहीं किया। उसके बाद बालबन, बालबन के टाइम पे भी क्या हुआ, मंगोल्स ने क्या कर दिया, मंगोल्स ने अटैक कर दिया, इंडिया पे अटैक करने वाले थे। बालबन ने क्या कर दिया, थोड़ा एरिया पे उन्होंने अटैक कर दिया, वो अपने कब्जे मतलब अपने एरिया में उसको मिला दिया था, समझ गए। तो स्लेव डायनेस्टी के सारे सारे लोग हैं ना वो इससे बहुत डरते थे, किससे, ये जो मंगोल्स थे इससे बहुत डरते थे क्योंकि ये बहुत दरिंदे थे। अब हुआ क्या, Jalaluddin Khilji ये राजा बन गया, ये सुल्तान बन गया दिल्ली का। कब, ये बारह सौ नब्बे में सुल्तान बन गया, कब तक, बारह सौ नब्बे से लेकर नाइन्टी सिक्स तक। अब इसके टाइम पे भी मंगोल्स ने अटैक कर दिया। वो जो बोला ना हमने उलूग खान, उलूग खान जो एक था, एक मंगोल सा वो आया था सरदार, तो वो Jalaluddin Khilji ने क्या कर दिया, अपनी चिकनी लड़की को दिखा दिया उसको, बोला मैं इससे तेरी शादी करवा दूंगा, तुझे यहाँ पे सेटल करवा दूंगा, तू हम पे अटैक मत कर। वो भाई सब कॉम्प्रोमाइज, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गया, वो पे यहाँ पे रह गया। ये सारी स्टोरी बताने का एसेंस ये बस कि इंडिया के उस टाइम पे जो रूलर थे उनकी फटती थी किससे, मंगोल्स थी, समझ गए, क्योंकि वो दरिंदे थे। बट हमारे यहाँ पे एक दरिंदों का दरिंदा सरदार था, कौन था, उसका नाम था Alauddin Khilji. इसने क्या कर दिया पता है क्या, इसके टाइम पे ना, Alauddin Khilji के टाइम पे ये नियर देखो, ये बैटल फील्ड नियर सीरी मतलब कश्मीर जो है उसके आसपास काफ़ी ना ये आए थे मंगोल, समझ गए। मंगोल फोर्स नंबर कितने, लगभग दो लाख के आसपास लोग आए थे, उन्होंने इंडिया में अटैक कर दिया। कुतुबा ख्वाजा जो है समझ रहे उसके मतलब जो है अंडर इसके अगुवाई में ये लोग आए थे और इन्होंने यहाँ पे अटैक कर दिया, समझ गए। Alauddin Khilji ने Alauddin Khilji के टाइम बहुत बार अटैक किया था, लगभग बारह टाइम पे अटैक किया था और उसने रेजिस्ट किया था, Alauddin Khilji ने उनको रोका था इंडिया में घुसने तक। पर बाद में क्या होता है, ये जब आए थे ना Alauddin Khilji ने क्या कर दिया पता है क्या, Alauddin Khilji में लास्ट में जब अटैक किया था ना, उसमें से जो टोटल जो लोग थे ना उसमें से हज़ार लोग को पकड़ा, हज़ार लोगों को पकड़ा और वहाँ पे एक दीवार बनाई जहाँ पे बॉर्डर है ना, मतलब उधर से मंगोल आएंगे, इधर से इंडिया वाले, ये मतलब Alauddin Khilji यहाँ पे Delhi Sultanate, वहाँ पे एक बड़ी दीवार बनाई। दीवार में ना इनके हाथ में खिले ठोक के मतलब यहाँ पे इनको लटका दिया, समझ गए, ऐसे दीवार पे इनको ऐसा ऐसा लटका दिया, एक बड़ी दीवार बनाई और वहाँ पे ये जो हज़ार लोग हैं इनको लटका दिया और सौ लोगों को छोड़ दिया। हज़ार मतलब फॉर एग्जाम्पल ऐसे मानो नौ सौ लोग को लटका दिया, ऐसे यहाँ पे खिले मतलब चुप ये करके इनको नंगा कर दिया। सबसे पहले इनको नंगा करके वहाँ पे उनके हाथों में वो खिले ठोके उनको दीवार पे चप चपका दिया। और नीचे चाबुक लेके लोग थे जिनका काम था बस इनको मारते रहना है। ऐसा सिलसिला लगभग सात आठ पाँच छः सात पाँच छः दिन चलता रहा। जो लटके हुए लोग हैं उनको चाबुक की मार पाँच छः दिन कंटिन्यूस खानी पड़ी नंगा होके, समझ गए। ये चीज़ देख रहे थे सौ लोग जिनको पकड़े, उनको लटका ही नहीं था, उनको बस सारा ये दृश्य मतलब ये दिखा दिया। और फिर Alauddin Khilji ने इनको छोड़ दिया, इनको बोलो आप जाओ आप मंगोल में। ये सौ को भागते भागते गए कहाँ मंगोलिया, मतलब उनका जो ऊपर वाला जो है ना जहाँ पे मंगोल्स राज कर रहे थे वहाँ पे गए। और इन्होंने बोला उधर कि हम कमीने हैं, हम क्या है, हम दरिंदे, बट उधर दरिंदों का दरिंदा वहाँ पे बैठा हुआ है। इसने इतना हमारे जो नौ सौ लोग हैं उनको नंगा करके इतना खतरनाक मारा है, समझ गए, उनको पाँच छः दिन नंगा करके लटका के इतना चाबुक से फटके दिए इसको, समझ गए क्या। तो आप अगर आपको नरक आपके सामने अगर यमदेव आ जाए तो समझ रहेगा, अगर आपको नरक में जाना पड़े तो नरक में जाओ, पर इंडिया में कभी मत जाना, क्योंकि उधर समझ रहेगा पापियों का पापी बैठा है Alauddin Khilji. तो इसने वो ये करने के बाद कि सबके फट गए और कोई नहीं आया, समझ रहे। Alauddin Khilji crush them with iron hand to extend that Mongols could not gather courage to attack in India for long time. इसने उनके पिछवाड़े से इतना पानी निकाल दिया कि बाद में उनकी हिम्मत नहीं हुई कि इंडिया में आए और इंडिया में अटैक करें। सही सही मतलब यही उसका मतलब, समझ गए क्या। लैंग्वेज थोड़ी मेरी गलत होती है हर बार, पर एसेंस कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, समझ गए। तो इसने मंगोल्स को रोका था, तो ये चीज़ वो भंसाली जो हरामी, उसने ये चीज़ नहीं दिखाई उस मूवी में। बाकी साला Alauddin Khilji की पूरी इमेज खराब कर दी, पर ये अच्छी वाली चीज़ नहीं दिखाई। चलो आगे, आगे क्या था Alauddin Khilji के बारे में और देखते हैं। Alauddin Khilji जो था ना, इसको ना दुनिया को कन्कर करना था, मतलब ये ना बहुत हाईली एम्बिशियस था, ये सिकंदर जैसा था, इसको ना दुनिया को जीतना था, पूरे पूरी दुनिया को। तो इसको ना देखो यहाँ पे, he also aspire to become a second Alexander, इसको सेकंड अलेक्जेंडर बनना था। और इसने सब मुस्लिम जो थे ना उनके उसके कार्यकाल में सबको इंस्ट्रक्शन दी थी कि इस, इसका नाम जो है ना वो नवाब नवाज नाम से इसको नवाजा जाए, समझ रहे क्या। उसका जो कॉइन है ना, उसने जो कॉइन इशू की थी उसमें सिकंदर एसाम इसने दिया था, मतलब सेकंड अलेक्जेंडर ये नाम लिखा था अलेक्जेंडर के इसके फोटो के नीचे। अलाउद्दीन वाज क्या है, ग्रेट वॉर लॉर्ड था, मतलब ये काफ़ी लड़ाई लड़ने में काफ़ी बढ़िया था, समझ रहे क्या। उसके जो कुछ कंटेस्ट है इसके बारे में नज़र डालते हैं, देखो नज़र डालते मतलब ये हमने जो देखी ना अभी साउथ इंडिया नॉर्थ इंडिया, ये काफ़ी बढ़िया लड़ाकू था, ये काफ़ी मतलब जीतता था हर बार लड़ाई में। आगे देखते हैं मिलिट्री रिफॉर्म्स। मिलिट्री रिफॉर्म्स से Alauddin Khilji ने क्या क्या किया था। इसने क्या कर दिया था, दिल्ली में एक परमानेंट, परमानेंट ना स्टैंडिंग आर्मी रखी थी दिल्ली में Alauddin Khilji ने, permanent standing army in Delhi. उसके बाद ये जो परमानेंट आर्मी मतलब इससे पहले क्या था, जो लोग होते थे वो अपने घर में खेती बाड़ी करते थे और जब लड़ाई लड़नी उसको बुलाया जाता था। पर Alauddin Khilji ने क्या कर दिया, इसने बोला भाई समय बदल चुका है, हमें कभी भी अटैक हो सकता है। इसने परमानेंट आर्मी रखी कहाँ पे, दिल्ली में। उनको ये पेमेंट देता था कहाँ पे, कैश में। तो फर्स्ट टाइम ऐसे हुआ Delhi Sultanate में कि लोगों को जो सैनिक थे उनको कैश में पेमेंट मिलने लगा। इसने जो ऑर्गेनाइज इनका वो जो लोग थे उनको इसने दस का ग्रुप, सौ का ग्रुप, हज़ार का ग्रुप ऐसे ऑर्गेनाइज किया था। इसने दाग सिस्टम लाया था। दाग मतलब क्या, ब्रांडिंग ऑफ हॉर्स। जो हॉर्स ना उसको दाग लगा जाता था और फिर ऐसे उसके हॉर्स की रिकॉग्नाइज हुई थी। और हुलिया, हुलिया मतलब क्या, फेस डिस्क्रिप्शन हुआ करता था, prevent the corruption in army. मतलब एक बंदा आया, जैसे पेमेंट बांट रहे, एक बंदा आया, उसके बाद क्या उसने पेमेंट ले लिया, बाद में वापस आ सकता है ना वो। तो हुलिया मतलब क्या, फेस डिस्क्रिप्शन लिखा जाता था एक बंदे का, क्योंकि हज़ारों लोग होते थे, पता नहीं लाखों लोग होते थे, पता नहीं चलता था कौन क्या है। तो करप्शन रोक को रोकने के लिए हॉर्स में इसने दाग सिस्टम लगाई थी। अगर क्वेश्चन आता है दाग सिस्टम कौन लेके आया था, तो Alauddin Khilji लेके आया था। और हुलिया कौन लेके आया था, वो भी Alauddin Khilji लेके आया था। इस तरीके से मिलिट्री हो गया। उसके बाद डोमेस्टिक रिफॉर्म, डोमेस्टिक रिफॉर्म इसने क्या कर दी, इसने divine right theory of kingship इसको ये इसने फॉलो किया। इसने क्या किया, introduce the four ordinances to prevent the repeated revolts. Revolt को ये करने के लिए इसने क्या चार ऑर्डिनेंसेस लाए थे। इसने क्या किया, ही इम्पाउंडेड द क्या है previous grant and free grants of lands. ये क्या है, इसका मतलब क्या पता नहीं। इम्पाउंडेड क्या कर देते, ये जो लैंड इसको इम्पाउंड कर दिया था। उसके बाद इसने स्पाई सिस्टम को रिस्ट्रक्चर किया था, मतलब जेम्स बॉन्ड जासूसी को कर दिया था। इसने सोशल जो पार्टी थी इसको बैन किया था, वाइन को भी इसने बैन किया था। परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी थी और बैंडिंग ऑफ हॉर्स हमने वो देखा था, समझ रहे क्या। अब मुझे एक बात बताओ, इसने ना सोशल पार्टी जो थी, सामाजिक जो पार्टी होती थी और वाइन दारू वारू सब बैन किया था इसने, क्यों, मैं आपको आगे बताता हूँ, समझ। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम देखते हैं उसकी। Alauddin Khilji बहुत इफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटर था, उसको स्ट्रिक्ट एंड हार्श पॉलिसीज के लिए जाना जाता है। उसकी स्ट्रिक्ट, देखो यहाँ पे strict price control measure cut all the unex क्या है अननेसेसरी एक्सपेंडिचर। इसने क्या कर दिया था, जो फालतू खर्चे वो मतलब खत्म कर दिए थे। इसकी वजह से क्या हुआ था, पैसे बच रहे थे काफ़ी ज़्यादा। मार्केट प्राइस कम्युनिटी इसने कर दी थी, मतलब इसने बोला था कि जैसे अगर आलू ही मार्केट कैसे चलता है, डिमांड सप्लाई पे चलता है ना, तो इसने क्या कर दिया था, इसने मार्केट को ना डिमांड सप्लाई पे ना रख के इसने मार्केट को कैसे रखा था, कम्युनिटी बेस, मतलब ये खुद प्राइस तय करता था। मतलब ये बोलेगा आलू की कीमत कितनी, दस रुपये के जी आलू ही, तो भले आलू कितने भी कम हो जाए दस रुपये के जी रहेंगे, इससे क्या होगा, इन्फ्लेशन नहीं आता था, समझ रहे। He increase the tax of agriculture and introduce the strict monitoring system to prevent the bribes. Corruption को रोकने के लिए इसने काफ़ी मॉनिटरिंग सिस्टम स्ट्रिक्ट ये कर दी थी। He control the demand and supply by introducing the godowns to store सब क्या है surplus grain to make available. अब देखो मैं वही बता ना, स्टार सिटी इसने गोडाउन बने थे वहाँ पे ना सरप्लस जो बचा हुआ ग्रेन्स मतलब क्या जो अनाज है ना एक्स्ट्रा, उसको वहाँ पे वो ला के रखता था, ताकि क्या हो जाएगा जब भुखमरी होगी, क्या है स्कारसिटी मतलब क्या, जब ज़रूरत होगी, समझ रहेगा, जब अनाज नहीं रहेगा तब वो काम आ सकता है। उसके बाद क्या है रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम, इसने खर्च जो है वो लैंड रेवेन्यू सिस्टम थी, इक्ता जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम इक्तादारी वो किसने इंट्रोड्यूस की थी, वो इंट्रोड्यूस की थी किसने, इल्तुतमिश ने, उसको याद रखो। तो उस, उसी तरह इसने खर्च को इंट्रोड्यूस करवाया था। इसने एक मुक्तदार क्या है ये क्या है, मुस्तक, मुस्तक खरज, ये बंदा, ये मतलब एक नई पोस्ट बनाई थी, वो जो, जो था रेवेन्यू था उसको कलेक्ट कर रहे थे। और इसने क्या कर दिया था, ही मेड फिफ्टी परसेंट फ्रॉम, पहले इससे पहले जो था रेवेन्यू कितना था देना पड़ता था थर्टी थ्री परसेंट, इसने रेवेन्यू को इंक्रीज करके फिफ्टी परसेंट कर दिया था, पचास परसेंट ये रेवेन्यू लेता था। मतलब अगर आपको सौ रुपये का अनाज हो गया तो फिर क्या हो जाएगा, आपको पचास रुपये का अनाज किसको देना पड़ेगा, गवर्नमेंट को, मतलब Alauddin Khilji को गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। इक्तेदारी सिस्टम क्या हो गई, इसके ये आने, आने के बाद अपने आप खत्म हो गई, समझ लूज हो गई। उसके बाद क्या मार्केटिंग पॉलिसी, इसने क्या कर दिया, देखो जो बर्नी ना, बर्नी कौन है, बर्नी एक लिखने वाला बंदा था, मतलब वो ये समझ रहेगा स्कॉलर था, उसने जिक्र किया कि तीन टाइप के रिकॉर्ड, मतलब रिकॉर्ड किया कि तीन टाइप के मार्केट होती दिल्ली में। एक होता था फूड ग्रेन, दूसरा होता था costly clothes and slaves, slave उस टाइम पे बेचे जाते थे। उसके बाद क्या है, हॉर्सेस, घोड़े भी बेचे जाते थे। ऐसे तीन अलग अलग मार्केट होते थे। और ये देखो यहाँ पे ये हाई ऑफिसर होता था जो सारा सारा देखता था, उसका नाम कंट्रोल करता था हाई ऑफिसर, ये सारी सारी चीज़ें मार्केट उसको बोलते थे शाहना, शाहना उसको बोलते थे। और एडमिनिस्ट्रेटिव वंडर, एडमिनिस्ट्रेटिव वंडर मतलब क्या, आप वंडर मतलब आप यकीन नहीं कर सकते कि क्या हुआ था तेरह सौ दो से लेकर तेरह सौ छः में जीरो इन्फ्लेशन, एक बार भी इन्फ्लेशन नहीं आता। इफिशियंसी फॉर ट्रेडर्स, ये ट्रेडर्स में इफिशियंसी आ गई थी और गुड्स इंटेलिजेंस स्ट्रक्चर भी उस टाइम पे था। अलग अलग मार्केट होते थे हॉर्सेस के, स्लेव मतलब वो मैं बताया ना, Alauddin Khilji ने भी गुजरात में जाके एक स्लेव खरीदा था एक मार्केट से, वो चिकने को खरीदा था, समझ रहे। उस टाइम पे ऐसे स्लेव के भी गुलाम के मार्केट होते थे। आगे आगे क्या है, इंटेलिजेंस स्ट्रक्चर जो था मार्केटिंग में वो क्या था, देखो यहाँ पे शाहना ए मंडी, उसके बाद क्या है दीवाने ए रियात और ये मन हियाबन, समझ गए, इसको आप पढ़ लो। क्या है, मर्चेंट शुड बी हैव, इतना देखो बहुत डिटेल में हो रहा है ये। ये स्पाइस मार्केट में देखो चेक करने के लिए सब सही चल रहा है क्या, करप्शन है क्या, इतना डिटेल में कुछ ज़रूरत नहीं है, आपको पढ़ना हो तो स्क्रीन इसको करके बाद में पढ़ लेना, समझ गए। ये बहुत ज़्यादा डिटेल में हो रहा है। टर्न कोट पॉलिसी, अब मैंने बताया था आपको Alauddin Khilji ने क्या कर दिया था पता है क्या, Alauddin Khilji बोलता सोशल गैदरिंग बंद, दारू बंद। क्यों सोशल गैदरिंग मतलब क्या, Alauddin Khilji को लगता था ये जो उमरा है, उमरा लोग जो है, ये नोबल्स जो है ना, इसको ये अगर साथ में आएंगे, जैसे एक उमरा है ये बहुत उड़ रहा है, उसका दूसरा जो पावरफुल उमरा है उसके बेटे के साथ इसकी बेटी का अगर शादी हो जाए, दोनों एक हो जाएंगे। ऐसे काफ़ी उमरा या नोबल्स अगर साथ में आ जाएंगे तो ये मेरे लिए कल कॉम्पिटिटर बन सकते हैं, ये मेरे खिलाफ षड्यंत्र कर सकते हैं, कांड कर सकते हैं और मुझे सत्ता से बाहर कर सकते हैं। तो ये बहुत इनसिक्योर रहता था, इसलिए इसने क्या कर दिया, ये बहुत एटोक्रेटिक रूलर था। देखो एटोक्रेटिक मतलब क्या, एटोक्रेसी जो होता है मतलब ये वन मैन आर्मी था, समझ गए क्या। ये इसने क्या कर दिया, इसने उमरा को कंट्रोल कर दिया, इसने इक्तदारी सिस्टम को कट कर, इक्तदारी सिस्टम जो थी ना, इक्तदारी सिस्टम में उमरा को कुछ पैसे जाते थे, इक्तदारी सिस्टम को बंद करवा के इसने इनको बहुत भिखारी कर दिया, किसको, उमरा को। He found the conspiracy was mainly in, इसने इसको ये पता चल गया कि सोशल गैदरिंग जो होती, सामाजिक गैदरिंग, वहाँ पे लोग दारू पी के ना कॉन्स्पिरेसी होती, दारू पी के लोग दिमाग खराब हो जाता है उनका और वो फिर कांड करने पे तुल जाते, मतलब ये एक सत्ता गिराने के लिए कुछ ये इकट्ठे हो जाते हैं। इसने कहा, हेंस इसने क्या कर दिया, सोशल गैदरिंग बंद कर दी, इसने सोशल गैदरिंग दारू वारू सब बंद कर दी। Also he ban the marriage between the Umara families without consent of sultan. उसको बिना पूछे अगर कोई शादी करता है दोनों को सर काट देता थे, उसको बिना पीछे किसने उमरा उमरा के बीच में शादी नहीं करनी, दारू वारू नहीं करनी, सोशल गैदरिंग नहीं करनी, समझ गए। ये सारी सारी चीज़ें इसने लाई थी।
उसके बाद कल्चरल कंट्रीब्यूशन, Alauddin Khilji का कंट्रोल कंट्रीब्यूशन क्या था, इसने अले दरवाजा, अलाई दरवाजा जो था सेकंड, ये क्या है ट्रू आर्च इन इंडिया है ना, हॉर्स शेप था वो, समझ का हॉर्स शू शेप था ये। उसके बाद जमात खाना मॉस्को इसने इस्लामिक स्टाइल में बनाई थी, सीरी फोर्ट इसने बनाई थी, आलम मीनार क्या है इनकम्प्लीट रह गई थी, अलाई मीनार इसने बनाई थी, इनकम्प्लीट रह गई थी। हाउस आलाज ये later rebuild by Hauz Khas by Firozuddin Tughlaq. Hauz Khas ना ये बहुत एरिया है एक्चुअली दिल्ली में, दिल्ली में ना अगर आप मेट्रो में ट्रैवल करोगे ना, हौस खास एक्चुअली वो मेट्रो जो है ना उसमें एक लड़की मतलब जो होता है ना वो ऑडियो वो चलाता है, next station is Hauz Khas, समझ रहेगा एक जगह हौस खास, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर वहाँ पीएम में वहाँ मतलब जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वहाँ पे रहते थे। अभी वो मोदी जब आए बने प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने अपनी जगह शिफ्ट कर दी, तो फिरोज शाह तुगलक ने बाद में इसको कंप्लीट किया था, समझ गए। आगे यहाँ पे देखिए इसने क्या बनाया था, ये देखो अलाई मीनार इसने बनाया था, जमाए मुस्को इसने खाना जमाए जमात खाना मॉस्को बनाई थी, सीरी फोर्ट बनाई थी, आलमी दरवाजा बना था और ये हाउस ये अलाई ये चीज़ बनाई थी इसने। तो इस तरीके से हमने Alauddin Khilji भाई साहब जो है इसके बारे में सारा सारा पढ़ लिया। उनके बाद उनके जो बेटे थे मुबारक शाह, ये राजा बन मतलब ये नवाब बन गए। उसके बाद ये क्या है खुसरो शाह बन गए। पर बाद में क्या होता तेरह सौ बीस में वापस जो ये थे, क्या नाम था इनका, आ, क्या नाम था इनके बाद कौन था, तुगलक जो थे, तुगलक ने जो पहला तुगलक था जियाजुद्दीन तुगलक, इसने जो लास्ट रूलर था Alauddin Khilji dynasty का उसको मार के सत्या वापस चेंज कर दी थी। तो बाकी कौन रह गया, Amir Khusro रह गया। Amir Khusro कौन था, देखो ये डिस दिखा है डिस्प्ले ऑफ संत सूफी क्या निजामुद्दीन औलिया जो था ना, इसका ये भगत था, भगत मतलब इसका फॉलोअर था ये। इसने पांच सुल्तान को सर्व किया था, मतलब इसके टाइम पे पांच सुल्तान चेंज हो गए थे। इसको तूते हिंद मतलब पैरेट ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। इसने तीन रागा को, रागा जो होते हैं आ उ ई, जो रागा होते हैं ना, मतलब रागा मतलब क्या, जो ताल तबला होता है, तबला में जो राग राग छेड़ते हैं ना, मतलब जो करते हैं ना एक सुर में बोलते हैं ऐसे आ ऐसे इस टाइप का, उसको रागा बोलते हैं, समझ गए क्या। तो ये तीन टाइप के रागा इसने बनाए थे, यमन, गोरा और सनम, सनम ओके, ये इस टाइप के इसने रागा बनाए थे। सितार जो है ना, सितार, सितार का इन्वेंटर है कौन, Amir Khusro. उसके बाद कव्वाली स्टाइल जो है ना, कव्वाली इसने बनाई, वो भरदोजोली वो इसने बनाई। और ये फर्स्ट उर्दू पोएट ऐसे बोला जाता है, ये पहला उर्दू पोएट था। तो ये भाई साहब Amir Khusro जो है ना, काफ़ी मतलब इसके बारे में कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, समझ रहेगा, इसको पढ़ लो एक बार, क्योंकि इसने पास सुल्तान के टाइम पे ये राजा था। और ये किससे डरता पता है, Alauddin Khilji से बहुत फट जाती थी इसकी। बाद में आगे ये था Amir Khusro. इस तरीके से हमने Amir Khusro देख लिया। और Mubarak Khalji, ये बाद में जो Mubarak Khalji ये बाद में राजा बना था, पर बाद में क्या होता, गयासुद्दीन तुगलक जो था इसने इनको इसको टपका दिया। और फिर ये गयासुद्दीन तुगलक जो है ये इसने Khilji Dynasty को चेंज कर दिया तेरह सौ इक्कीस में। और फिर उसने वहाँ पे कौन सी डायनेस्टी लाई, तुगलक डायनेस्टी लाई, वो जो कि हम कल के लेक्चर में देखने वाले हैं, नेक्स्ट लेक्चर में, समझ गए। तो इस तरीके से हमने आज के लेक्चर में हमारा जो Khilji Dynasty इसको हमने हिस्ट्री के लेक्चर में खत्म कर दिया और नेक्स्ट लेक्चर में हम तुगलक डायनेस्टी देख लेंगे, समझ गए।